हेलो बच्चों, good morning. So once again I am back with a new chapter for you and this time it is a poem again. और इस poem का नाम है I had a dove. तो ये चैप्टर नंबर फाइव है Bihar Board के बच्चों के लिए, Bihar Board के वो बच्चे जो क्लास सेवेंथ में पढ़ाई कर रहे हैं, तो उनका चैप्टर नंबर फाइव है Radiance पार्ट टू किताब से, जिसका नाम है I had a dove. D O V E, dove. Dove का मतलब क्या होता है? What do you mean by dove? आप सब बच्चों में से किसी ने कबूतर को देखा है क्या? कबूतर को देखा है क्या? Have you seen a bird in a cage? क्या आप सब लोगों ने किसी पक्षी को पिंजरे में देखा है? How does it feel there? उन्हें कैसा फील होता होगा जब वो पिंजरे में होते होंगे? Would you like to be shut in a room for ever? Give reasons for your answer. तो यहाँ हम देख रहे हैं कि वार्मर सेक्शन में ये है कि क्या आप सब बच्चों ने किसी पक्षी को पिंजरे में देखा है? तो कहीं ना कहीं तो आप लोगों ने देखा ही होगा, क्योंकि गांव में शहर में बहुत सारे लोग होते हैं जिन्हें कोई ना कोई पक्षी पालना पसंद होता है। तो ऐसा कह सकते हैं सौ पाँच सौ लोगों के बीच में दो चार घर ऐसे हो सकते हैं जिन्होंने कोई ना कोई पक्षी पाल रखा हो। अक्सर लोग कबूतर या तोता पालते हैं, कुछ लोग कुछ और भी चिड़िया को भी पालते हैं। तो यहाँ पर यही बात है कि अगर किसी पक्षी को हम लोगों ने पिंजरे में रखा है तो क्या उसे अच्छा लगता होगा, कैसा लगता होगा? और अगर कभी ऐसा हो कि आप बच्चों में से किसी को आ, कमरे में छः घंटे के लिए, दस घंटे के लिए, दो दिनों के लिए बंद कर दिया जाए तो कितना बुरा लगेगा, कैसा लगेगा? आप सबको इसके बारे में सोचना है और अपने जवाब लिखने भी हैं। और आप चाहें तो इसके बारे में अपना आइडिया आ, मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी शेयर कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ हम लोग बातें कर रहे हैं इस poem के बारे में जिसका नाम है I had a dove. I had a dove, had कि मेरे पास में एक पक्षी था, मेरे पास में एक कबूतर था। तो कविता की लाइन इस तरीके से है, I had a dove and the sweet dove died and I have thought it died of grieving. तो यहाँ पर पोइट कहना चाहते हैं कि उनके पास में एक पक्षी था, उनके पास एक डोव था और वो बड़ा प्यारा सा डोव था और वो मर गया। और वो सोचते हैं कि ज़रूर ये बहुत ही तकलीफ़ की वजह से और बहुत दुख मना करके इसकी मौत हुई है। तो इस poem के लेखक हैं John Keats, और हो सकता है ये उनका पर्सनल एक्सपीरियंस हो जिसमें उन्होंने एक पक्षी पाल रखा हो जिसके बारे में उन्होंने ये कविता लिखी हो। ओके, सो, आगे वो लिखते हैं, O what it could grieve for, its feet were tied with a silken thread of my own hands weaving. वो कहते हैं कि उसे किस बात का दुख रहा होगा, इस बात का कि उसके पैर बंधे हुए थे और उसके पैर एक रेशम के धागे से बंधे हुए थे, जो रेशम का धागा मैंने खुद अपने हाथों से बुन करके तैयार किया था। तो यहाँ पर लेखक सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि उनका वो जो प्यारा पक्षी डोव है जो मर गया है तो किस वजह से मर गया होगा और आखिर उसे क्या-क्या तकलीफ रही होगी। तो पहला उन्होंने ये पॉसिबिलिटी शेयर किया है कि क्या उसके पैर बंधे हुए थे सिल्क के धागे से जो मैंने धागे बुने थे और इसकी वजह से वो मर गया। आगे वो लिखते हैं कि sweet little feet, why should you die, why should you leave me sweet bird, why. तो लेखक फिर से वो पूछते हैं, हालांकि उनका जो प्यारा पक्षी है वो तो मर गया है, लेकिन फिर भी वो जानना चाहते हैं कि इतने सुंदर पैरों वाले प्यारे से पक्षी, आ, तुम क्यों मर गए और क्यों तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया, क्यों तुम मुझे छोड़ करके चले गए। You lived, you lived alone in the forest tree, why pretty thing would you not live with me. वो फिर से उस पक्षी से पूछना चाहते हैं कि तुम तो एक समय जंगल में अकेले रह रहे थे और तुम इतने प्यारे पक्षी हो, इतनी प्यारी सी चीज़ होकर के भी तुम मेरे साथ क्यों नहीं रहना चाहते हो। Would you not live with me. लेखक बार बार ये सवाल करता है अपने आप से, उस पक्षी से, उस पक्षी से, मरे हुए पक्षी से। I kissed you often and gave you white peas, why not live sweetly as in the green trees. तो आखिर की दो लाइनों में लेखक अपने मन की बात, अपने इमोशंस को जाहिर करते हुए कहते हैं कि मैंने तुम्हें कितनी बार प्यार से किस किया और मैंने कितने सारे प्यारे प्यारे, अ, मटर के दाने, अनाज के दाने तुम्हें खिलाए हैं, और इसके बावजूद भी क्यों तुम मेरे साथ में उसी तरह प्यार से, उसी तरह खुशी से नहीं रह सकते जैसे कि तुम जंगल में रहा करते थे। इसके साथ में ही ये कविता की आखिरी लाइन रही है और John Keats जो इसके कवि हैं उनकी ये कविता यहाँ पर ख़त्म होती है। तो अगर ब्रीफली मैं बात करूँ तो यहाँ पर कवि ने अपने एक पक्षी के बारे में बातें की हैं कि उन्होंने कोई प्यारा सा एक पक्षी पाल रखा था जिसे वो एक दिन देखते हैं कि वो पिंजरे में मरा हुआ है और उसके बाद वो बार-बार तरह-तरह से सोच रहे हैं कि क्या बात रही होगी कि ये प्यारा सा पक्षी मुझे छोड़ करके चला गया, इसकी मृत्यु हो गई। उन्हें ये भी फील होता है कि क्या ये पक्षी बहुत दुख में रह कर के मरा है वो अंदाज़ा लगाने की कोशिश करते हैं कि क्या इसके पैर बंधे हुए थे इसलिए वो मर गया है, क्या ये लेखक के साथ में नहीं रहना चाहता था इसलिए छोड़ करके चला गया है। वो ये भी सवाल करते हैं कि तुम तो अकेले जंगल में रहते थे और यहाँ तुम मेरे साथ में खुशी खुशी क्यों नहीं रह सकते। और वो बार बार ये चीज़ कहते हैं कि मैं तुम्हें इतना प्यार करता था, मैंने तुम्हारे लिए खाने की इतनी सारी चीज़ें रखी थी, इसके बावजूद भी जैसे तुम प्यार से जंगल में रहते थे मेरे साथ क्यों नहीं रह सकते। तो अब इसमें मैं ग्लॉसरी के कुछ शब्द डिस्कस करूंगा। आ, कुछ एक पाँच छः शब्द हैं। पहला वर्ड है ग्रीविंग, इसका मतलब है फीलिंग सैड, शोक करना, दुख मनाना। तो ऑब्वियस है कि लेखक का प्यारा पक्षी मर गया है, so that's why he is grieving, वो शोक मना रहे हैं। वीविंग, वीवर, तो वीविंग का मतलब होता है बुनाई करना, और जो बुनाई करते हैं उन्हें बुनकर बोलते हैं, उन्हें हम लोग वीवर भी बोलते हैं। एक वीवर वर्ड भी होती है जो चिड़िया अपने लिए घोंसले बुनती है। एलोन, ये एडजेक्टिव है, इसका मतलब है without any other people, lonely, अकेले रहना। Next word is often. Often के लिए यहाँ पर इस कविता में एक स्मॉल फॉर्म वर्ड इस्तेमाल किया गया है OFT, जिसका मीनिंग ऑफेन ही होता है, मैनी टाइम्स होता है, और ये एडजेक्टिव है। तो ऐसा होता है English के पोइट्री में भी और हिंदी की कविताओं में भी कई बार जो क्लासिकल हिंदी के शब्द हैं या अंग्रेजी के शब्द हैं उसे थोड़ा सा अलग शैली में पेश किया जाता है। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ऑफेन के लिए OFT ये यूज़ किया गया है। आखिरी शब्द है वाइट पीस, सफ़ेद मटर। तो ये तो कॉमन सा वर्ड है, आप सब लोग इसे समझ ही रहे होंगे। तो इसके साथ ही मैंने आपका ये चैप्टर, ये जो poem है I had a dove, इसका डिस्कशन कंप्लीट किया है। I will be conducting a follow up lecture session for this chapter again, जिसमें मैं आप सब लोगों को इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करना बताऊंगा, और साथ साथ में इस चैप्टर में अगर कुछ ग्रामेटिकल चीज़ें हैं तो वो भी चीज़ें एग्जाम्पल के साथ में डिस्कस करके बताऊंगा। तो तब तक के लिए आ, मैं ये कहना चाहूँगा कि आप मेरा चैनल याद रखें, New Age Coaching, और इसे आप अपने बैचमेट्स में, क्लासमेट्स में और पढ़ने लिखने वाले सारे दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हैं जो Bihar Board या NCERT का सिलेबस फॉलो करते हों, क्योंकि मैं आप सब लोगों के लिए काफ़ी सारे लेक्चर्स डालने वाले हूँ बहुत सारे सब्जेक्ट्स में, हिंदी में, अंग्रेजी में, साइंस में, सोशल स्टडीज़ के लिए, मैथ्स और कंप्यूटर्स के लिए। सो, मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए and keep watching my video lectures again and again. तो हम लोग फिर मिलते हैं। Keep learning, take care of yourself, bye bye.